हेलो फ्रेंट्स, सदियों से चले आ रहे हैर के इंग्रीजेंट्स के फायदे अपने बालों को देने के लिए आज की वीजियो में मैं लेकर आई हूँ एक ऐसा हर्बल पैक जिसके रिजल्ट बंडरफुल हैं इसको मैंने ट्राय किया है खुद के ऊपर भी और कई लोगों के उपर भी जिन लोगों को हेर्फॉल हो रहा है आप सब कुछ ट्राय करके ठक चुगे हैं तो आप इसको एक बार ट्राय करें इससे कोई side effect नहीं होगा और सारी natural चीजे हैं जिल लोगों को gray hair की problem है उनके लिए भी ये hair mask wonderful result देगा इस remedy से नहीं सिर्फ आपका hair fall रुखेगा साथ में बालों का fracture भी improve होगा आपके बालों में किसी भी प्रकार का कोई भी dandruff या infection है वो भी चला जाएगा अगर आपके बालों में जान नहीं है डल नजर आते हैं hair तो आज की remedy आपके लिए amazing है इसे आपके बाल लंबे होंगे बाल मजबूत होंगे बालों की जड़े मजबूत होंगी बाल सिल्की शायनी हो जाएंगे और बालों की growth भी होने लगी प्रेमेचर gray hair है तो उस case में भी आप इसे ज़रू ट्राय करें इससे आपको फायदा जरून लेगा तो चलिए देख लेते हैं क्या है remedy तो इस remedy के लि बालों को दोने के लिए किया जाता था और बालों को कोई नुकसान भी इससे नहीं होता था लेकिन आज के टाइम में शैंपू से कई सारी problem होने लगी है शैंपू से ज्यादा बहतर रिचा हमारे बालों के लिए होता है इसमें anti oxygen का भरपूर भंजार होता है जो बालों को स करता है शिककाई में भरपूर मात्रा में vitamin C होता है जो कि बालों के लिए healthy होता है इसके अलावा शिककाई बालों के pH level को control करता है जिससे बालों का natural oil safe रहता है इससे बाल ड्राय नहीं होते हैं और उसमें चमक आती है और बाल soft and smooth बनते हैं इसके बाद लेना है आमला powder आमल पन की problem है बाल जड़ रहे हैं सफेद हो रहे हैं तो इन सभी के लिए आमला best है इसके बाद हम ले रहे हैं नीम पाउडर और जैसा कि आप सभी जानते हैं नीम हमारे बालों के लिए कितना जादा फायदे मंद होता है नीम में कैसी जड़ी बूची है जिसमें कई सारे गु होना है आप ब्लैक की वाटर की जगा नॉर्मल गरम पानी भी लिसकते हैं ज्यादा गरम नहीं हलका गुनगुना जो पानी होता है उसमें भी आप इसको भिगो कर रख सकते हैं तो इसको अच्छे से घोल कर हमको ओवरनाइट रखना है ताकि यह सभी चीजे जो हमने इसमे पैक के अंदर आ गया है और आयरेन हमारे बालों के लिए काफी ज़्यादा अच्छा होता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिए सांथ में बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए ताकि मैं अगर आपको जरूत लगती है कि हमें शैंपू करना है तो आप इसके बाद माइल शैंपू भी कर सकते हैं यह वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बता कर जाएं